प्यारे बच्चों, हम लोग मैथ्स के वर्कशीट नंबर 79 को करेंगे <clears throat> class नाइन्थ के लिए। ये चैप्टर 13 पे बेस्ड है और जो आपने इससे पहले वर्कशीट किया है 42 उसका रिवीजन है। आइए क्वेश्चन को देखते हैं। कहता है, एक बेलन की त्रिज्या दोगुनी और ऊंचाई आधी कर कर दी जाए तो उसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होगा। ये एक बेलन है और ये दूसरा है। बोलता है त्रिज्या को दोगुनी कर दीजिए तो अभी त्रिज्या कितनी है? आर. बाद में क्या होगा? दोगुनी हो जाएगी तो टू आर. और इसकी ऊंचाई आधी कर दी जाए, अभी हाइट है कितनी है? एच। बाद में कितनी हो जाएगी उसकी आधी। शुरू में इसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच. और नया वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? टू पाई रेडियस की जगह पे लेंगे टू आर और हाइट की जगह पे लेंगे एच बाई टू। ये टू और ये टू कैंसिल हो गया, क्या बचेगा? ये वाला टू, ये पाई, ये आर, ये एच। क्या देख रहे हैं? पहले भी वही था, अभी भी वही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि सेम रह जाएगा। <clears throat> क्वेश्चन नंबर टू को देखिए। कहता है कि ऊंचाई 25 सेंटीमीटर है और त्रिज्या जो है वो तीन, थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है, तो उसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल कर्व surface area बताओ। डायग्राम को आप देख लीजिए। रेडियस जो है वो 3.5 सेंटीमीटर है और हाइट जो है वो 25 सेंटीमीटर है। हाँ, बोलता है इसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालो, तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का सूत्र तो आपको पता ही है, टू पाई आर एच। मैंने डाल दिया सारा वैल्यू। 3.5 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 7 और ये 7, ये कैंसिल हो गया, बचा क्या? सॉरी, 22 इंटू 25 मल्टीप्लाई करके कितना आ गया? 550 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर तीन बोलता है दो बेलन है, उनकी ऊंचाई का अनुपात पांच और तीन है और त्रिज्या का अनुपात दो और तीन है, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात बताइए। मैंने दो बेलन ले लिए हैं, एक का हाइट जो है वो पांच, दूसरे का तीन ले लिया, पहले का रेडियस दो ले लिया, दूसरे का रेडियस तीन ले लिया, जैसा कि क्वेश्चन में कहा जा रहा है। और वक्र पृष्ठ क्षेत्रफलों का अनुपात ले लेना है, तो पहले वाले का क्या होगा? Two pi R one H one, इसका त्रिज्या आर वन है, इसका हाइट एच वन है। दूसरे के लिए two pi R two H two, ये टू पाई और टू पाई कैंसिल हो गया, बचा क्या? आर वन एच वन अनुपात R two H two. R one कितना है? दो, एच वन कितना है? पांच, तो दो गुना पांच। Are to कितना है? तीन, एच टू कितना है? तीन, तो दो गुना पांच दस, तीन गुना तीन नौ, तो टेन टेन रेशियो नाइन, दस अनुपात नौ।
तो क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर हो गया ए। क्वेश्चन नंबर फोर, ये बेसिकली ये वाला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर और ये क्वेश्चन नंबर टेन, ये क्वेश्चन नंबर नाइन, ये सारे आपके बुक के क्वेश्चन हैं, एनसीईआरटी के क्वेश्चंस। इसके लिए ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है डिटेल्ड, आप वहाँ से भी देखिए। आइए क्वेश्चन नंबर फोर को देखता हूँ। ये खोखला गोला है, उसके अंदर की त्रिज्या है आर, बाहर की त्रिज्या है are to, उसका हाइट है एच। तो मैंने पहले आंतरिक वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकाल लिया है, तो आंतरिक वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, two pi R one H. बाह्य वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकाल लिया है तो two pi R two H. फिर दोनों सिरे जो हैं तो उसमें क्या होगा, बाहर वाले हमको ये वाला बीच का एरिया चाहिए, तो सर्कल है बड़ा वाला, बड़ा वाला सर्कल का एरिया हो जाएगा पाई are to का स्क्वायर, और जो छोटा वाला सर्कल है उसका एरिया हो जाएगा पाई आर वन का स्क्वायर। और ऐसा तो ऊपर में भी होगा यहाँ पर और यहाँ पर, तो हमने इस पूरे चीज को दो से गुना कर दिया, यानी अगर टू पाई कॉमन ले लें तो क्या हो जाएगा, are to का स्क्वायर माइनस आर वन का स्क्वायर। तो वही चीज मैंने लिख लिया है यहाँ पर, दोनों सिरों का क्षेत्रफल। अब इस पूरे में से अगर कॉमन ले लेंगे तो ये पहला वाला ये यहाँ लिख दिया है two pi R one H, ये दूसरा वाला यहाँ लिख दिया है, और ये जो दोनों सिरे वाले हिस्से हैं वो हमने यहाँ लिखा है। अब ये क्या है, A square minus B square, A square minus B square क्या हो जाएगा, A minus B A plus B. अब इस पूरे में से पहले तो टू पाई कॉमन ले लिया, टू पाई कॉमन ले लिया तो ये two pi R one R two common ले लिया, तो two pi R one R two यहाँ, ये वाला एच बच जाएगा और ये वाला चीज बच जाएगा, तो इस तरीके से कुल एरिया आ जाएगा। तो इसका मेरा जो आंसर है वो कौन सा सही हो जाएगा, इसका आंसर मेरा सही हो जाएगा। ऑप्शन को देखिए, पहले ऑप्शन को देखिए तो इसमें जो ऑप्शन नंबर बी है आपका वो करेक्ट। अब आइए क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं, ये भी आपके एनसीईआरटी बुक का ही क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, क्या दिया हुआ है इसमें। बोलता है कि हाइट 14 है और वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जो है 88 है, यही थीम है, और आपको आधार का व्यास मांग रहा है। तो मैंने क्वेश्चन ले लिया है।
देखिए, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जो है वो हमने 88 ले लिया, हाइट 14 ले लिया, रेडियस जो है वो हमको पहले निकालना होगा तभी तो व्यास निकलेगा। और व्यास क्या होता है, रेडियस का दो गुना टू are. वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का फॉर्मूला लिख लीजिए, टू पाई आर एच होता है, ओके। और फॉर्मूले में हम सारे वैल्यूज को डाल दे रहे हैं। तो two twenty two by seven radius हमको पता नहीं है और एच फोर्टीन है, सेवन से फोर्टीन कट जाता है दो बार में, तो दो गुना बाईस चौवालीस और ये टू इंटू are जो कि हमको निकालना है तो व्यास ही निकालना है ना, तो मैंने लिख लिया। अब 44 जो है यहाँ पर मल्टीप्लाई में इधर में जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, यानी टू are बराबर क्या हो गया 88 डिवाइडेड बाय 44 कट करके टू, टू are बराबर टू, टू are बराबर टू यानी डायमीटर जो है वो दो सेंटीमीटर का हो गया। तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर फाइव भी कर लिया। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कहता है कि एक आयताकार सीट है जिसका डायमेंशन आपको दिया हुआ है तैंतीस और अठारह। बोलता है कि उसको चौड़ाई के हिसाब से फोल्ड करो और जो बेलन बनेगा उसकी त्रिज्या ज्ञात करो। तो चलिए हम बना लेते हैं। ये देखिए हमने एक शीट बना लिया है जिसकी लंबाई तैंतीस है और चौड़ाई जो है अठारह है। और इससे हम अगर बेलन बना लेंगे तो ये जो चौड़ाई है वो यहाँ पर हाइट बन जाएगा और ये जो इसका लेंथ है वो क्या हो जाएगा, नीचे का परिधि बन जाएगा। तो वृत्त की परिधि आपको तो पता है ना, वृत्त की परिधि क्या होती है, टू पाई आर. तो टू पाई आर तैंतीस हो गया, two into twenty two by seven radius ही हमको निकालना है, इक्वल्स थर्टी थ्री, यानी रेडियस बराबर क्या हो जाएगा, ये नीचे का सेवन यहाँ आ जाएगा मल्टीप्लाई और टू इंटू ट्वेंटी टू नीचे आ जाएगा। तो रेडियस क्या हो गया, ट्वेंटी टू जो है वो इलेवन से कट गया दो बार में, और इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, ये थर्टी थ्री था, इलेवन से कटा तो थ्री आ गया, तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और नीचे टू टू ज़ा फोर, रेडियस आ गया ट्वेंटी वन बाई फोर। मैंने वैसे वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल भी निकाल दिया, अगर आप इसी चीज से वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना चाहो तो ये आ जाएगा वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। पूछ, पूछा नहीं है क्वेश्चन में, फिर भी मैंने निकाल दिया है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन को देख लेते हैं। ये क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन नंबर सेवन में पूछ रहा है कि आपको रेडियस दिया हुआ है और हाइट दिया हुआ है, बोलता है कुल पृष्ठ क्षेत्रफल निकालो। तो कुल पृष्ठ क्षेत्रफल जो होता है टीएसए सिलेंडर, टीएसए मतलब टोटल surface area, कुल पृष्ठ क्षेत्रफल, वो सी वाई एल सिलेंडर, वो होता है two pi R H plus R. और अगर वॉल्यूम की बात आ जाए तो वॉल्यूम यानी आयतन जिसको कहते हैं वो होता है पाई आर स्क्वायर एच. फॉर्मूले अच्छे से याद होने चाहिए ताकि एमसीक्यू या बाकी तरह के क्वेश्चन बन सके। चलिए आइए क्वेश्चन पे फोकस कर लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर एट कर रहे थे हम लोग। Question number eight question number eight मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर एट से पहले क्वेश्चन नंबर सेवन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन को पहले पढ़ लेते हैं, क्या है question number seven. Question number seven है, क्या बोलता है कि एक रोलर है जिसका व्यास सत्तर है और उसकी लंबाई वन पॉइंट फाइव है, ये इतना बड़ा खेत है तो बोलता है उसको समतल करने में कितने चक्कर लगेंगे। तो कोई भी रोलर अगर घूमेगा तो एक बार घूमेगा तो वो क्या करेगा, अपने वक्र पृष्ठ के बराबर जो है उस एरिया को समतल करेगा। ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। इसको अगर काटेंगे बीच से तो ये फैल करके एक रेक्टेंगल बनता है। तो बेसिकली ये इस एरिया को अगर इसके वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल से हम डिवाइड कर दें तो मेरा क्वेश्चन बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन को पहले कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, ये देखिए, ये रोलर का सारा कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है। उसका डायमीटर जो है आपको व्यास सत्तर सेंटीमीटर है, हमने त्रिज्या निकाल लिया। तो त्रिज्या क्या होता है, डायमीटर कहाँ था पैंतीस सेंटीमीटर, इसको मीटर में बदल लिया तो zero point three five metre. Height given है वन पॉइंट फाइव मीटर और खेत के बारे में ये दिया हुआ है कि उसकी लंबाई इतनी है, चौड़ाई इतनी है। तो एक चक्कर में समतल किया गया क्षेत्रफल क्या होगा, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल के बराबर। और वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, two pi R H. Two pi twenty two by seven, radius जो हमने निकाल ही रखा है जीरो पॉइंट थ्री फाइव और हाइट उसका वन पॉइंट फाइव मीटर दिया हुआ है। चक्करों की संख्या क्या होगा, खेत का क्षेत्रफल डिवाइडेड बाय वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, खेत का क्षेत्रफल एल इंटू बी और वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल टू पाई आर एच। अब तो सिंपल कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन आप लोगों को समझ में आता ही है। ये दोनों चीज ऊपर है, ये नीचे वाला सात भी ऊपर आ गया और इसका मैंने डेसिमल हटा लिया है, यहाँ पर ऊपर हंड्रेड और ये टेन डाल करके डेसिमल हटा लिया है। कैलकुलेशन को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ओके। फिर से कर दूं क्या, पचास गुना तैंतीस, ये नीचे वाला सात ऊपर आ गया, ये दो, ये बाईस, ये जीरो पॉइंट थ्री फाइव और ये वन पॉइंट फाइव। अब देखो यहाँ पर एक अंक के पीछे डेसिमल है, यहाँ दो, तो हजार से गुना कर देंगे तो डेसिमल हट जाएगा और कैलकुलेशन करके 500 बाई सेवन चक्कर, 500 बाई सेवन चक्कर को अगर डिवाइड करेंगे तो 71.3 यानी बहत्तर चक्कर में वो खेत जो है वो समतल हो जाएगा आपका। तो ये क्वेश्चन नंबर सेवन बन गया। क्वेश्चन नंबर एट का डायग्राम मैंने यहाँ बना रखा है, ये रहा।
बेलन की त्रिज्या दी हुई है और हाइट दिया हुआ है, बोलता है संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, तो फॉर्मूले में सिर्फ बिठा देना है। टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर, ये सेवन से ये सेवन कट जाएगा तो यहाँ बचेगा ये दो, ये बाईस, और एच और आर को जोड़ोगे तो ये वाला फोर्टीन और सेवन मिलकर के कितना हो जाता है ट्वेंटी वन, मल्टीप्लाई कर लेना है nine hundred twenty four centimetre square. तो ये भी बन गया आपसे। क्वेश्चन नंबर 9 जो है इसमें क्या है कि एक स्कूल में, अ, अ, आर्ट एंड क्राफ्ट का हो रहा है, उसमें बोलता है कलमदान बनाना है, पेन होल्डर बनाना है। तो पेन होल्डर जो बनाओगे तो क्या होगा, ऊपर से तो खुला रखोगे तभी ना पेन डालोगे इसमें, नीचे को बंद करना होगा। तो इसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जुड़ेगा और ये आधार का क्षेत्रफल जुड़ेगा। और 35 बच्चे हैं, हर के लिए बनाना है, हर बच्चा बनाएगा तो कितना गत्ता सप्लाई होगा, तो 35 बच्चों के लिए गत्ता सप्लाई होगा इस सिलेंडर के वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल के बराबर प्लस आधार के क्षेत्रफल के बराबर। वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच, आधार में एक वृत्त है तो उसका क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर। अब कैलकुलेशन मैंने बिठा दिया है, पैंतीस pi twenty two by seven और रेडियस जो है वो तीन, टू एच प्लस आर, सात से पैंतीस कट गया पांच बार में, ये बाईस, ये तीन और ये साढ़े दस को दो से गुना करोगे तो ट्वेंटी वन और ये रेडियस तीन। इसमें से two pi R, pi R common ले लिया तो ये टू एच बचेगा और ये वाला एक रेडियस बचेगा, तो twenty one plus three twenty four. अब मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना आ जाएगा seven nine two zero C M square. Question number ten जो है उसमें क्या बोलता है कि, अ, एक सिलेंडर है जिसका अंदर का रेडियस है, डायमीटर है चार, यानी अंदर का रेडियस हो जाएगा दो, बाहर का डायमीटर है फोर पॉइंट फोर, यानी बाहर का रेडियस हो जाएगा टू पॉइंट टू, हाइट है सेवेंटी सेवन। बोलता है आंतरिक वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालो, ये एनसीईआरटी का सवाल है। तो आंतरिक वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल two pi R, H, value बिठाना है, सेवन से सेवेंटी सेवन कट जाएगा इलेवन बार में, इलेवन टू जा twenty two, twenty two into twenty two four eighty four, उसको टू से मल्टीप्लाई कर लिया तो nine sixty four C M. बाह्य वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जो है वो क्या हो जाएगा टू पाई आर एच, बाहर वाला रेडियस को मैंने कैपिटल आर मान रखा है, कंफ्यूज नहीं होना है। इससे कट गया इलेवन बार में, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू को इससे मल्टीप्लाई किया, इससे मल्टीप्लाई किया तो इतना आ गया। और कुल पृष्ठ क्षेत्रफल के लिए जो हमने क्लास, अ, मतलब अभी थ्री वाला फॉर्मूला लगाया है, जो थ्री में हमने फॉर्मूला बनाया था ना, वही फॉर्मूला मैंने यहाँ डाल दिया है। आप ये भी जोड़ सकते हो, ये भी जोड़ सकते हो, प्लस टू पाई बड़ा आर स्क्वायर माइनस छोटा आर स्क्वायर, ये भी ऐड करके बना सकते हो। मैंने सीधा वो फॉर्मूला ही उठा करके यूज कर लिया है। अभी हम लोगों ने एक फॉर्मूला बनाया था क्वेश्चन नंबर थ्री में, वही फॉर्मूला यूज किया। तो ये सारा कुछ वैल्यू डाल दोगे तो इतना आ जाएगा two zero three eight point zero eight centimetre square. देख लीजिए इसको अच्छे से, लिख लीजिए। Thank you.